Fibonacci retracement को किस तरीके से trade किया जाता है आज आप इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हो। स्पेसिफिकली जब हम बात करते हैं ऑप्शन बाइंग की bank nifty के अंदर, तो आप किस तरीके से fibonacci को trade करेंगे, किस तरीके से रिट्रेसमेंट को आप trade करेंगे, आप आज सीखने वाले हैं घनश्याम यादव सर से। So sir here we go.
क्यों? आ, चलिए हम थोड़े से fibonacci के बारे में समझते हैं। यहाँ पे पहले चीज़ तो आप एक समझना है कि मैं fibonacci को सिर्फ बाइंग के लिए यूज़ करता हूँ, यानी उस रिट्रेसमेंट को सेल साइड में मैं यूज़ नहीं करता हूँ, मैं बाइंग साइड में ही यूज़ करता हूँ।
Ji ji
ये मेरा बिल्कुल क्लियर है कि मैं fibonacci को बाइंग साइड के लिए यूज़ करता हूँ, मैं सेल साइड के लिए कभी यूज़ नहीं करता हूँ। यानी मैं कॉल लेने के लिए यूज़ करता हूँ, पुट लेने के लिए कभी इसको यूज़ नहीं करता हूँ, ना कभी मैंने उस पर कोई टेस्ट किया हुआ है। तो मैं fibonacci को सिर्फ बाइंग के लिए यूज़ करता हूँ, तो वो मैं आप लोग को बताता हूँ, तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिए और समझिए इसको आप लोग। अब यहाँ पे मैं fibonacci retracement लगा लेता हूँ। इस चार्ट पे मैंने चार्ट ओपन कर दिया है यहाँ पे, और इस चार्ट पे मैंने fibonacci retracement यहाँ पे यूज़ किया है। दो चीज़ें ध्यान रखनी है कि ट्रेंड के साथ में पैसा ज़्यादा बनता है, ये ध्यान रखना है आप लोग को। मैं, अ, लास्ट वीडियो या फिर जो भी आप मेरी पीछे की वीडियो आपने देखी होगी तो वहाँ पे पर भी मैंने यही बताया है कि ट्रेंड के साइड में पैसा ज़्यादा बनेगा अगर आप ऑप्शन बायर हो तो, तो ये ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे जैसे ये फ्राइडे का है, फ्राइडे का ये चार्ट है, फ्राइडे के चार्ट पे पहले चलते हैं। फ्राइडे के चार्ट पे bank nifty कुछ गैप अप ओपन होता है, 500-600 पॉइंट का गैप अप ओपन होता है और उसके बाद ही रिट्रेस होकर नीचे की साइड में आता है।
राइट
अब यहाँ पे हम fibonacci यूज़ करते हैं, fibonacci retracement. यहाँ पे कई सारे बाय डिफ़ॉल्ट उनकी सेटिंग रहती है, आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हो, जिस ब्रोकर का यूज़ करते हो, हर जगह आपको ये fibonacci मिल जाएगा आपको, ठीक है।
right
तो यहाँ पर बहुत सारे बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे मिलेंगे, जैसे टू पॉइंट टू थ्री मिलेगा, पॉइंट थ्री एट मिलेगा, पॉइंट फाइव मिलेगा, सिक्स एट मिलेगा। तो मैं इन सारी चीज़ों को निकालता हूँ। यहाँ पे क्या रखना है मैं आपको वो बताता हूँ। ये सारी चीज़ें मैं टू सिक्स की मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, इसको मैंने निकाल दिया, ठीक है। फाइव की मुझे ज़रूरत नहीं है, मैंने इसको निकाल दिया, ये और ये दोनों मैंने निकाल दिया। और यहाँ पे मैंने एक यूज कर दिया, ऐड कर दिया सेवन वन का, ठीक है, पॉइंट सेवन वन का fibonacci हमने यूज़ कर दिया।
ओके.
ये बाय डिफॉल्ट आपको नहीं मिलेगा, तो ये आपको, हाँ, ये सेटिंग हमने चेंज की है, तो आपको ये लगा के रखना पड़ेगा।
ये आपने सेटिंग चेंज करी है,
और दूसरा मैं यहाँ पे एक और यूज़,
इसे ऑन कर दीजिए सर, 0.71 को टिक कर दीजिए।
अच्छा ये, और दूसरा मैं यहाँ पे एक और लगाता हूँ, वो है वन पॉइंट टू सेवन का, ठीक है।
ओके
दो मैं यहाँ पे लगा के रखता हूँ, ये हमारे टारगेट के लिए है।
जी,
तो ये मैंने यहाँ पे यूज़ कर दिया और इसको मैंने यहाँ पे लगा लिया। अब चार्ट को थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ जिससे आप लोग को चीज़ें अच्छी तरह से दिखेंगी।
हम्म,
अब यहाँ पे मैंने,
बिल्कुल थोड़ा सा लो पकड़ लेते हैं, उसे ड्रैग कर लेते हैं हल्का सा, हाँ राइट डन, थोड़ा सा ऊपर, हाँ ठीक है, हो गया, डन है,
हाँ, ये, ये क्लियर हो चुका, हाँ ये क्लियर हो गया। तो यहाँ पे मैंने हाई पकड़ा और हाई से लो को यहाँ पे मैंने fibonacci retracement मैंने ड्रॉ कर दिया है।
राइट
और ड्रॉ करने के बाद अब यहाँ पे मैं करता क्या हूँ, देखिए मार्केट का ट्रेंड मैं बार-बार बोलता हूँ, ये चीज़ें हमेशा ध्यान में रखिए कि मार्केट के ट्रेंड के साइड में पैसा अच्छा बनेगा अगर आप ऑप्शन बायर हो तो, ठीक है।
कोई भी ऑप्शन बायर हो, ट्रेंड को फॉलो करो, सेलर हो बायर हो, ट्रेंड को फॉलो करो। ट्रेंड जिस साइड में चल रहा है उस साइड में trade लेने की कोशिश करता हूँ और खासतौर से fibonacci को तो मैं बाइंग के लिए ही यूज़ करता हूँ, सेल के लिए कभी मैं यूज़ ही नहीं करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने हाई टेस्ट किया, ए, हाई मैंने ड्रॉ किया, हाई से लो को मैंने ड्रॉ कर दिया है।
हम्म।
अब यहाँ पे मैं इसको बाइंग कब करता हूँ वो ध्यान देना, बाइंग बाइंग मैं तब करता हूँ जब देखिए होता क्या है ना, जैसे मार्केट यहाँ से गिरना स्टार्ट किया, बीच में कुछ सेलर आए होंगे यहाँ पे, सेलर मार्केट को नीचे लेके वापस गए।
हम्म
एक, एक सेटअप तो हमने ऑलरेडी बताया हुआ है आपको, पहले trade यहाँ पे मिल चुका है।
हैमर पर।
तो मैं देखो मैंने कल भी बताया था और आज भी मैं ये बता रहा हूँ कि ये चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि पहला जो सेटअप बनेगा वो बेस्ट होता है, ठीक है।
राइट।
अब नहीं पहला बना तो हम दूसरे के लिए जा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अभी हमें क्या करना है, हमने ड्रॉ कर दिया और ड्रॉ करने के बाद ये जो 71 वाला दिख रहा है ना, मैं एंट्री हमेशा 71 के ऊपर लेता हूँ।
हम्म। राइट।
इसमें 71 के ऊपर इसलिए लेता हूँ कि देखिए क्या होता है, 50% जो सेलर होंगे जिन्होंने सेल किया होगा वो ऑब्जर्व करके निकल चुके होंगे, इस बाइंग मोमेंटम को देख के ऑलरेडी वो निकल चुके होंगे। 50% तक तो वो होल्ड करते हैं, fibonacci retracement जो 50% होता है वहाँ तक तो वो देखते हैं कि शायद वापस मार्केट यहाँ से रिवर्स हो जाए, लेकिन मार्केट अब वो रिवर्स होके क्या हो गया, ऊपर की साइड में यहाँ पे निकलता है और यहाँ पे मैं 71% पे इसको मैं बाइंग करूंगा।
ओके।
जो भी 71% का यहाँ पे दिख रहा है,
तो ब्रेकआउट पे करोगे ना सर आप?
नहीं अब हमें ब्रेकआउट नहीं, मान लीजिए ये होगा ही नहीं तो क्या करेंगे, जैसे इस लेवल को क्रॉस करेंगे, यहाँ पे जो लेवल आपको दिख रहा है, देखिए सब अलग-अलग चीजें हैं।
राइट।
कभी-कभी क्या होता है एक ही जगह पे मैच, एक ही जगह पे चार चीजें मैच करेंगे। अगर मैं चार्ट को देखता हूँ तो यहाँ पे मेरे, मुझे, मेरे लिए एक ही जगह पे चार चीजें मैच कर रही हैं, लेकिन हम fibonacci को यूज कर रहे हैं तो अभी हमें fibonacci देखना है, हो सकता है इसी फ्लो में निकल के ऐसे जाता, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पे क्या करेंगे, fibonacci को जब 71% का जो भी यहाँ पे दिख रहा है यानी 42,133 पे मैं इसको बाइंग करूंगा,
अच्छा, अब आएंगे ही मार दोगे सीधा।
बाइंग ही मारूंगा, सीधा सीधा बाइंग करूंगा, यहाँ पे कुछ भी देखना नहीं है मुझे यहाँ पे। और मेरा जो एसएल बनेगा वो रहेगा 38 का, 30, ये 38 सिर्फ इसीलिए है कि ये मेरा एसएल का काम कर रहा है, बाकी इसका कोई मतलब नहीं है।
राइट, थर्टी एट परसेंट का। राइट।
सिर्फ मेरा एसएल जो होगा वो 38 होगा। फर्स्ट टारगेट मेरा ये 100%, यानी यहाँ पे जो फर्स्ट टारगेट होगा ये, और सेकंड टारगेट मेरा होता है 122%, 127 जो भी 1.27 आ रहा है, ये मेरा सेकंड टारगेट यहाँ पे होता है।
राइट। हाँ।
सेकंड टारगेट के बाद मैं इसको देखता ही नहीं, उसी मोमेंटम में चल रहा है तो उसी को होल्ड कर रहा हूँ, नहीं तो वो एग्जिट करके जाऊंगा। लेकिन ये ध्यान रखना है आपको कि 71% के ऊपर आज आपको देखिए कभी-कभी ऐसा दिखेगा, लेकिन 71 के बाद आप देखोगे, जनरली आप fibonacci लगा के देखोगे ना तो 71 के बाद ये इस तरीके की मूव करता है, मतलब यहां से निकलता है तो दनादन दनादन ये 100% के पास पहुंच ही जाता है। फर्स्ट टारगेट आपका 100%, इसको आपको फॉलो करना है। एसएल अगर किसी कारणवश ये नीचे आता है, आपके एसएल को हिट करता है, तो वहां पे सोचना नहीं है। बहुत सारे लोग एसएल पे सोचने लगते हैं यार निकलूं ना निकलूं। हाँ, 5-10 पॉइंट का वो जो बफर रहता है उसको आपको देखना पड़ेगा, बाकी एसएल के पास सोचना नहीं है, निकल जाना है। क्योंकि जब यहाँ से ये वापस रिवर्स होगा ना, जब ये 71% फेल होता है ना, तो ये काफ़ी तेजी से नीचे आता है और फिर ये इस लो को भी रिस्पेक्ट नहीं करेगा, इस लो को ब्रेक कर देगा ये।
राइट।
ज़्यादातर टाइम मैंने ये देखा, लेकिन मैं सेल साइड में जैसा मैंने बताया मैं सेल साइड में यूज़ नहीं करता हूँ, लेकिन जैसे इस लेवल को ब्रेक करेगा वो इस लेवल को भी ब्रेक करने की तैयारी कर चुका होता है।
राइट।
तो इसलिए आपको एसएल लेके निकल जाना है, एसएल पे आपको होल्ड नहीं करना वहाँ पे। टारगेट जैसा कि 100% और यहाँ पे वो जो भी हमारा 120 हाँ 127 ये हमारा दो यहाँ पे टारगेट होते हैं।
127 परसेंट
जनरली ये टारगेट बहुत फास्ट अचीव होते हैं और ऑप्शन बाइंग में हमें क्या चाहिए था, फास्ट चाहिए होता है, हाँ मोमेंटम चाहिए होता है कि फास्ट किस तरह से बहुत जल्दी हमारे टारगेट के पास पहुंचे, जितना जल्दी पहुंचेगा।
मोमेंटम चाहिए,
अगर मान लीजिए सुबह उसने स्टार्ट किया बयालीस दो सौ पे और वो शाम को बयालीस तीन सौ जाता है ना, तो शायद हमें कुछ नहीं मिला, लेकिन सुबह वो बयालीस दो सौ स्टार्ट करता है और दो मिनट में बयालीस तीन सौ पहुंच जाता है ना, मजा आ गया भाई, फिर ऑप्शन बाइंग में मजा आ गया।
कुछ नहीं मिला, मजा आ गया।
वही होगा जो मजा बोलते हैं ना कई सारे लोग, मजा आ गया, तो वही मजा यहाँ पे आ जाएगा। तो हमें फास्ट चाहिए था, हाँ फास्ट चाहिए बिल्कुल।
भाई मजा ही आ जाएगा सर, दो मिनट में सौ पॉइंट मिल रहे तो मजा ही आ जाएगा।
तो हमें ऑप्शन बायर को बिल्कुल फास्ट और क्लियर होना चाहिए, और ऑप्शन बायर को ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए।
राइट
स्टॉप लॉस के पास तो बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए कि मैं वहाँ उसका रखूँ रोकूँ, टारगेट के पास में भी नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि वो टारगेट के पास में भी जाके अगर दस मिनट रुक गया ना तो हमारा प्रीमियम वो दस पंद्रह परसेंट दस पंद्रह पॉइंट का प्रीमियम खा जाएगा। अगर तीन सौ का प्रीमियम चल रहा है ना तो दस पंद्रह पॉइंट का प्रीमियम वो तुरंत ही लेके चला जाएगा।
राइट
जब भी फास्ट मूव होता है तो ये हमेशा ध्यान में रखिएगा, उस फास्ट मूव को अगर bank nifty ने होल्ड कर दिया तो आपका प्रीमियम दस बारह पंद्रह पॉइंट कम होना ही होना है। उस फास्ट मूव में एक एक क्वांटिटी आप निकाल दो, एक क्वांटिटी का मतलब कि आपका सेवेंटी परसेंट एट्टी परसेंट क्वांटिटी कोशिश करो कि निकाल दो, ट्वेंटी परसेंट रखो, ज़्यादा लालच मत करो। वो मोमेंटम अगर आगे चला तो ठीक है, नहीं चला तो वहाँ पे प्रॉफिट बुक करके आप निकल जाओ।
राइट।
अब इसमें आपके जो क्वेश्चन होंगे अपने उस बिहाफ से,
सबसे पहले तो सर ये है कि अभी हमने एक दिन का लिया और इसकी बैक टेस्टिंग करते हैं थोड़ी सी, है ना?
हाँ हाँ इसको हम पीछे चलते हैं, इसको हम हटा देते हैं, हाँ
हाँ, क्योंकि लोगों को जितना हम ज़्यादा एग्जाम्पल्स देंगे उतना ज़्यादा क्लैरिटी बनती है। नहीं इसे छोड़ दो यहीं पे, आप बैक कर दो, ये लगा रहेगा सर, हटेगा थोड़ी।
इसको हम
हाँ
अब हम यहाँ पे आते हैं, इसे देखते हैं, ठीक है।
राइट। हम्म, अभी हम सिर्फ बाइंग के लिए यूज करने वाले हैं।
नहीं, हम बाइंग के लिए ही मैं यूज़ करता हूँ, मैं सेलिंग के लिए यूज़ ही नहीं करता हूँ।
राइट राइट राइट
मैं सिर्फ और सिर्फ मेरा माइंड क्लियर है, मैं बाइंग के लिए ही यूज़ करता हूँ, सेलिंग के तो मेरा कोई मतलब नहीं है इसमें।
राइट।
तो हमने इसको यहाँ पे यूज़ कर लिया,
तो थोड़ा सा हल्का सा नीचे, हल्का सा, बट एक ही बात है वो तो, कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
हाँ थोड़ा उन्नीस बीस तो रहेगा बिल्कुल, हाँ ये क्लियर है।
हाँ वो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ, जब भी आप <clears throat> fibonacci यूज करते हो, जब भी आप जिस टाइम फ्रेम पे trade कर रहे होगे ना, उस टाइम फ्रेम पे हाईएस्ट पॉइंट और लोएस्ट पॉइंट को कनेक्ट करना है उस टाइम फ्रेम पे। आप समझ रहे हैं? तो ये तो पूरा दिन की बात हो गई। अगर जैसे यहाँ पे हमारे पास अब ऑलरेडी लो है, बट जब आप करोगे और लो के बाद उसने ऊपर हिट करना शुरू किया तो आप हाई से लो को कनेक्ट करोगे। जस्ट बिगनर्स को बता रहा हूँ।
हाँ ठीक है। दूसरी चीज़ है, अच्छा एक चीज़ मैं भूल गया कि इसको फाइव मिनट पे ही यूज़ करना है।
अच्छा, इसका टाइम फ्रेम पाँच मिनट है।
हाँ bank nifty में intraday फाइव मिनट पे ही यूज़ करना है, पाँच मिनट पे ही करता हूँ तो फाइव मिनट पे ही इसको यूज़ करना है, तो ये ध्यान रखना है।
आप ज्यादातर trade ही पाँच मिनट पे करते हो शायद। आपकी शायद सारी स्ट्रैटेजीज ही पाँच मिनट पे, राइट?
अब पाँच मिनट देखो, फाइव मिनट सफिशेंट होता है, उससे कम में जाना थोड़ा सा फिर आपके रिस्की भी होता है, प्लस एक्सपीरियंस बहुत चाहिए होता है।
नहीं, रिस्की हो जाएगा। हम्म
मैं एक मिनट पे भी कभी कभी यूज़ कर लेता हूँ, लेकिन इसके लिए अभी बिगनर को आप एक मिनट पे लेके जाओगे ना तो वो पहले ही एक मिनट पे चला जाएगा। एक मिनट पे वॉलेटिलिटी बहुत होती है, वो ऑब्जर्व नहीं कर पाता वो वॉलेटिलिटी को।
हम्म हम्म
एक कैंडल देखेगा ग्रीन, एक कैंडल देखेगा रेड, वो निकल जाएगा।
हम्म
और फाइव मिनट में थोड़ी वॉलेटिलिटी कम है, और कम वॉलेटिलिटी चाहिए, बिल्कुल शांत trade करना है तो फिफ्टी मिनट फॉलो करो आप, ठीक है।
हम्म
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा सेवेंटी वन परसेंट, थोड़ा सा इसको मैं हाँ, यहाँ पे हमने हाई और लो यहाँ पर भी मार्क कर लिया और यहाँ पर हमारा जो 71% है वो ये कैंडल है लगभग 136 यानी 41,536, ठीक है, 536 पे यहाँ पे ये तो इसको क्रॉस कर रहा है।
राइट five forty
और उसके बाद ऑलरेडी जब टाइम हो चुका है तो ज़्यादा कुछ हमारे पास बचा ही नहीं। अभी टाइम को तो हम नहीं देख सकते कि कब ब्रेक करेगा, 1 बजे कर रहा है, 2 बजे कर रहा है, 3 बजे कर रहा है। कोशिश करो कि अगर ये बारह, साढ़े बारह, एक डेढ़ के बीच करता है तो एक अच्छा मोमेंटम मिलता है। अब तीन सवा तीन बजे अगर करेगा भी तो हम क्या लेंगे, नंगा नहाएगा क्या, निचोड़ेगा क्या, टाइम ही नहीं बचा आपके पास में। तो यहाँ पे जैसे इस लेवल को इसने निकाला 39 को, ये ऑलरेडी 650 के पास तक गया।
hmm hmm.
अगर लास्ट तक देखेंगे या मोमेंटम यहाँ पे देखेंगे तो 622 तक गया, यानी ऑलरेडी आपको यहाँ पे लगभग 90 पॉइंट की मूवमेंट इसने दे के गया है यहाँ पे इस जगह पे।
हम्म।
अब थोड़ा सा पीछे और चलते हैं। ध्यान ये हमेशा रखना है कि इसको हमें
बट intraday के लिए ही इसे यूज़ करना है।
intraday के लिए यूज करना है।
अगर ये सेटअप बनता तो सर बीटीएसटी इसमें नहीं बनता आपके अकॉर्डिंग या बनता है?
आ, आ, नहीं, बीटीएसटी देखिए, बीटीएसटी के लिए मैं बार-बार बोलता हूँ, बीटीएसटी सबसे अच्छा ब्रेकआउट पे होता है। अगर 4-5 दिन bank nifty कहीं पर भी रुका हुआ है, कहीं पर भी रुक गया, एक रेंज बना दिया और उस रेंज के अपर एंड के पास में जाके क्लोज कर रहा हूँ, तो एक बार मैं छोटा सा रिस्क ले लूंगा, बस वहीं पे बीटीएसटी।
हम्म।
बाकी बीच में बीटीएसटी में प्लान ही नहीं करता हूँ, वो भी प्रॉफिट के, प्रॉफिट वाले, ये ध्यान रखना कि प्रॉफिट वाले पैसे, कैपिटल से नहीं।
और वो भी सिर्फ़ प्रॉफिट से सिर्फ़ प्रॉफिट से। कैपिटल से नहीं।
कैपिटल तो रात भर में क्या हो, और हाँ, रस, रसिया ने यूक्रेन को कुछ कर दिया,
हाँ क्या हो कुछ भी हो सकता है। कोई न्यूज़ आ गई यूएस मार्केट गिर गई कुछ भी हो गया।
यूएस मार्केट कुछ भी हो गया, तो भैया उतना ही जाए जितना कल का प्रॉफिट किया था, इससे ज़्यादा ना जाए बस। ये रिस्क मैनेज करना बहुत जरूरी है। लोग रिस्क मैनेज करने में फोकस ही नहीं करते, उनको सिर्फ पैसा बनाना चाहिए, बनना चाहिए पैसा।
हम्म।
अब देखिए ध्यान यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप यूज नहीं कर सकते, यहाँ पे है ही नहीं।
हाँ।
यहाँ पे इसको ये अच्छा कब होता है, देखिए दो चीजें यहाँ पे ध्यान दीजिए, इस चार्ट को और इस चार्ट को जरा ध्यान से देखिए।
हम्म।
इस चार्ट में क्या है, इस चार्ट में एक ट्रेंड है, नीचे की साइड में जा रहा है ये, तो इसका रिट्रेसमेंट होगा तो अच्छा होगा।
हम्म। राइट।
इस चार्ट में आपको क्या दिख रहा है, साइडवेज है, तो क्या होगा ना, बहुत सारे लोग fibonacci जब जान जाएंगे तो उसको क्या करेंगे, यहाँ पर भी यूज करने लगेंगे।
साइडवेज। हम्म।
तो आप हमेशा पहले चार्ट के ट्रेंड को देखो, क्लियर देखो कि क्लियर गिरते हुए जा रहा है कि नहीं गिर रहा है। अब ये क्लियर गिरते हुए यहाँ पे जा रहा है तो हमें यहाँ पे चांसेस है कि ये ऑलरेडी अच्छा खासा पॉइंट यहाँ पे, अ, bank nifty ऊपर से देखेंगे तो 41,600 से आ चुका है लगभग 41,300, यहाँ पे 300 डाउन, 300 का डाउनफॉल है।
राइट।
और इसमें क्या है, कुछ भी नहीं है।
हम्म।
यहाँ पे देखिए 9 और यहाँ पे देखेंगे तो 7, 200 का डाउनफॉल है, लेकिन वो डाउनफॉल में भी वो जो स्ट्रेंथ होती है गिरने वाली ना, वो स्ट्रेंथ दिख नहीं रही है यहाँ पे, बायर कंट्रोल करके बैठे हुए हैं यहाँ पर इसको, तो यहाँ पे कुछ खास नहीं है।
हम्म हम्म।
यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है, अब इसको हम यूज करते हैं क्योंकि यहाँ पे अच्छा खासा ये डाउनफॉल हमें मिला हुआ है,
राइट। यहाँ पे तो आप हैमर भी नहीं छोड़ते।
यहाँ पे हैमर ही नहीं छोड़ेंगे हम। देखिए बहुत अच्छी जगह पे अगर बन रही है ना तो आपको, आपको ये सब चीज़ें जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होगा ना, ये सब सारी चीज़ें ऑटोमेटिक आपको दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी।
राइट। राइट। बिल्कुल।
लेकिन अगर आपने दो लॉस कर लिया है ना तो वो हैमर आपको दिखेगा नहीं।
नहीं वो आपको ये तो बेकार है, ये तो चल रहा है, ट्रेंड चल रहा है, ट्रेंड के अगेंस्ट में नहीं जाऊँगा मैं।
या, हाँ बस, हाँ, नहीं जाऊंगा, बस बस खत्म हो गई आपकी कहानी, वो बेकार है फिर आपके लिए। अब यहाँ पे देखिए, इसको मैं निकाल देता हूँ, नहीं तो फिर कंफ्यूज होंगे हम।
राइट।
अब यहाँ पे वापस थोड़ा सा आगे जाना पड़ेगा अपने को,
हम्म। हम्म, कोई बात नहीं, उसे वहीं से बस ड्रैग कर लीजिए नीचे से। हाँ
हाँ, यहाँ तक लेके चलते हैं।
थोड़ा सा ऊपर, हल्का सा।
अच्छा ये हाँ ये क्लियर हो गया, ऊपर क्लियर है, ठीक है।
हम्म
तो यहाँ से वापस मैंने हाई और लो को मार्क कर लिया और मार्क करने के बाद वापस 71% को हमने देखा।
राइट।
अब ये होगा क्या ना, जो बिगनर रहता है ना वो ये यहाँ पे क्या ध्यान देते हैं हम लोग, बिगनर क्या देगा ऑलरेडी यार यहाँ से चलते हुए यहाँ पे आ रहा तो मैं यहाँ पे trade लूँ या ना लूँ, कंफ्यूज है, बहुत ऊपर आ चुका है।
हम्म। हम्म बहुत ऊपर आ ही चुका है।
तो जाहिर सी बात है वो सोच उसकी सही है, लेकिन कैसे trade लेते हैं, देखिए क्या होगा। अब मान लीजिए ये हैमर हमें मिल गई थी और ऑलरेडी हैमर का हमने बताया हुआ है, हैमर पे हमने trade कर लिया और हैमर में यहाँ पे एक मोमेंटम ब्रेक हो रहा है हैमर का, बराबर है।
हम्म। राइट, बिल्कुल हो रहा है।
तो यहाँ पे मैंने बुक कर लिया, यहाँ पे जो भी प्रॉफिट था मैंने बुक कर लिया।
राइट।
अब मान लीजिए यहाँ पे मुझे अगर 2000 का प्रॉफिट हुआ है तो मैं यहाँ पे 500 का रिस्क तो लूंगा ही लूंगा ना।
हम्म।
तो ये रिस्क आपको ये पैसे बना के देगा यहाँ पे, क्योंकि अगर हम रिट्रेसमेंट यूज करते हैं तो जाहिर सी बात है कि कोई ना कोई नीचे से सेटअप बन के आ रहा होगा वो रिट्रेसमेंट के बाद में।
हम्म।
तो अगर आपने पहले सेटअप को trade किया तो ठीक है, नहीं कोई सेटअप बना है ऐसे ही जा रहा है तो ठीक है, फिर हम यहाँ पे बाइंग करेंगे, अपनी हमारा सेटअप बन रहा है तो हम बाइंग करेंगे। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको, जो भी आपका सेटअप बनते जाए ना, छोटी सी क्वांटिटी से trade करो, उस पर trade करो, तभी वो कॉन्फिडेंस आएगा। जब उस trade को आप लिखोगे अपनी डायरी में ना कि मैंने fibonacci से डेढ़ सौ trade ले लिए, अब जब उसका जब आप रिव्यू करोगे ना, डेढ़ सौ ट्रेडों के जब एनालिसिस करोगे ना, तब आपको कॉन्फिडेंस आता है कि नहीं यार मेरा fibonacci बहुत अच्छा चल रहा था, डेढ़ सौ trade मैंने लिए हैं, इस डेढ़ सौ trade में मेरे सौ trade अच्छे गए, पचास trade अच्छे गए, एस एल तो छोटा ही है, टारगेट तो कुछ है ही नहीं, टारगेट तो ऊपर निकलते जाए, जहां तक जा रहा मोमेंटम को लेके जा रहे हैं हम। तो हमेशा लिख के रखो जो भी trade आपने किया है, जिस पैटर्न पे किया है, आपकी कोई सेटअप हो उस पर आप trade कर रहे हो तो उसको लिख के रखो। लिखने से ये होगा कि उसकी एनालिसिस हम कर सकते हैं, इसमें क्या कमियां हैं और क्या अच्छाइयां हैं। जो कमियां होंगी उसको दूर करेंगे, जो अच्छाइयां होंगी उसको और स्ट्रांग करते हुए जाएंगे, तो वो सेटअप आपके लिए वर्क करने लगेगा। सेटअप आपके लिए तभी वर्क करेगा जब आप डेढ़ सौ दो सौ trade लोगे। वैसे आपके लिए कोई भी सारे सेटअप बेकार, मैं सारे बता दूंगा, मैं सारे से प्रॉफिट निकाल लूंगा, आप सारे से प्रॉफिट नहीं निकाल पाओगे। सेटअप के साथ साथ कई जगह पे आप क्या देखते हैं कि bank nifty क्या कर रहा है उस समय, ये भी देखना पड़ता है कि घोड़ा दौड़ के कितना आ गया। पता तो ऐसा तो नहीं होगा घोड़ा दौड़ के तो आ रहा है, सेटअप भी बन गया, लेकिन घोड़ा थक गया वहां पे आते आते, तो वो सब चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ती हैं।
सो, मुझे आई थिंक लोगों को इसमें क्लियर हो गया होगा कि इस तरीके से रिट्रेसमेंट को ट्रे, trade करना है। इंपॉर्टेंट क्या था कि सर ने ना fibonacci की सेटिंग्स चेंज करी है। जो सेटिंग्स चेंज करी है आप सेटिंग्स नोट करिएगा, क्योंकि ये सेटिंग्स सर एक्सपीरियंस के साथ बता रहे हैं। सो सर इसे आपने कितनी बार टेस्ट किया होगा सो that आपको ये इसे ही कर रहे हो?
नहीं, डेढ़ दो साल से मैं कंटिन्यू करता हूँ। हाँ, जो भी मैं चीज़ें यहाँ पे बता रहा हूँ ना, वो डेढ़ दो साल से जब मुझे मेरे सेटअप में आ जाती है ना, तो मैं उसको यूज़ करते रहता हूँ, trade कर देता हूँ। ये सोच विचार करने का मेरा टाइम नहीं है। मैंने सोच विचार के लिए दो साल दिए थे पीछे, वो दो साल मैंने जो पीछे 2017, 18, 19 ये थे ना, ये सब सारे सोच विचार के लिए छोटी-छोटी क्वांटिटी से मैंने टेस्ट किए हुए हैं। उसके बाद मुझे जो मैं मतलब लिख के आप रखो, लिख के रखोगे तो ही आपको कॉन्फिडेंस आए। मैं कितना भी बता लूँ ना, कॉन्फिडेंस नहीं आएगा जब तक आप खुद सौ trade trade करने के बाद आप प्रॉफिट में नहीं रहोगे तब तक कॉन्फिडेंस नहीं आएगा, तो आपको लिखना पड़ेगा, लिख के आप देखोगे तभी आएगा। सौ तरह की चीज़ें लोग बताते हैं, लेकिन हम क्या करते हैं, हम प्रैक्टिस ही नहीं करते।
बिल्कुल सर।
जब हम प्रैक्टिस उस पर करेंगे तो उसका रिजल्ट मिलेगा। तो ये प्रैक्टिस किया हुआ है, मैंने इसको किया है, कंटिन्यू करते रहना, हाँ कर, कंटिन्यू करते रहता हूँ।
टाइम टेस्टेड है सर। मतलब ये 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 सिर्फ़ आपका नहीं है सर, सारे सक्सेसफुल ट्रेडर्स fibonacci को trade करते हैं बट इसमें बस एक ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो आपकी सेटिंग्स चेंज हुई है वो एक्सपीरियंस के साथ हुई है I guess right
हाँ हाँ, सबका अपना अपना तरीका होता है। किसी ने अपने सेटअप किया होगा, कुछ देखा होगा, किसी को कुछ हो सकता है मुझसे पहले किसी ने कुछ देखा उसको मिल जाता होगा, मुझे शायद नहीं मिल रहा था वहाँ पे।
right राइट आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और इस इन्फॉर्मेशन को सिर्फ़ अपने तक आपको नहीं रखना है, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना है एंड प्लेलिस्ट का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। ये प्लेलिस्ट भी आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं और अगर आपने सारी वीडियोस नहीं देखी इस प्लेलिस्ट की तो आप सारी वीडियोस स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, you will learn a lot of things. So sir thank you so very much.
Okay, thank you.
Next video के अंदर नेक्स्ट स्ट्रैटेजी, अभी लोग बहुत ज़्यादा बेसब्र हो गए हैं, इंतजार कर रहे हैं और रेगुलर कमेंट्स आ रहे हैं कि उन्हें आपसे बहुत कुछ सीखना बाकी है।
नहीं, मैं उनको आ, सारी चीज़ें मैं बता के जाऊंगा। अब आया हूँ तो सारी चीज़ें आपके चैनल पे बता के जाऊंगा। आपको सीखना है बस प्रैक्टिस कर। मेरे पास एक ही रिक्वेस्ट है इन लोगों से, जो भी आप देख रहे हो ना इस पर आप प्रैक्टिस करो।
राइट
तुरंत पहले दिन से कुछ नहीं होगा, या एक दिन यूज़ करने के बाद दूसरे दिन छोड़ दोगे तो कोई मतलब नहीं, उसको आप प्रैक्टिस करो। सौ trade तो कम से कम लो। वो सौ trade देखिए, जब तक मैं मैं भी कोई सेटअप बनाता हूँ या करता हूँ ना तो सौ डेढ़ सौ trade से कम नहीं लेता हूँ।
एब्सोल्युटली सर,
उसमें क्या सारी चीज़ें आती है, मार्केट का ट्रेंडिंग मार्केट भी मिल जाएगा, डाउन ट्रेंड भी मिल जाएगा, साइडवेज भी मिल जाएगा। जब तीनों मिल जाते हैं ना तब उसका रिजल्ट समझ में आता है।
तब रिजल्ट समझ आता है।
पता लगा हमने ट्रेंडिंग चल रहा है तो बड़ा अच्छा चल रहा है, हमने पाँच पाँच सौ क्वांटिटी मार दी, अब पता लगा साइडवेज आ गया, वहां भी हम पाँच पाँच सौ क्वांटिटी मार रहे हैं, तो क्या होगा, लॉस होगा।
और लॉस होगा। राइट right, उस टाइम पे कुछ और भी करना है वो भी हम आपको बताएंगे। सो स्टे ट्यून्ड, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, बेल आइकन क्लिक कर सकते हैं जिससे आने वाली आप वीडियोस मिस ना करें। So see you in the next video, till that time you go self made and जय हिंद।